नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live, मैं हूं आपके साथ कंचन। इस वक्त हम बात कर रहे हैं Nitish कुमार की एनडीए सरकार की, जो एनडीए सरकार डबल इंजन की सरकार की जो गाड़ी है वो पटरी से नीचे उतरते साफ दिख रही है। कुछ दिनों से हम अपने चैनल के माध्यम से आपको लगातार दिखा रहे हैं कि किस तरह से बीजेपी वाले बीजेपी में ही लड़ रहे हैं, जेडीयू वाले जेडीयू के बीच ही लड़ रहे हैं और बीजेपी जेडीयू एक दूसरे से भी लड़ रही है। तो बीच में बीच में लड़ाई को सुलझाने के लिए पहुंच रहे थे Manjhi के पार्टी हम पार्टी। हम पार्टी लगातार बीच में उतरकर जेडीयू और बीजेपी के दोस्ती को बनाते हुए नजर आ रही थी। आपने देखा होगा कुछ दिन पहले ही जो दानिश रिजवान हैं उन्होंने अपने वीडियो में साफ तौर पे वो कह रहे थे कि जो बीजेपी और जेडीयू की अभी जो लड़ाई छिड़ गई है, कुछ थोड़ा सा जो गठबंधन में दरार आ गया है, उसमें विपक्षी दल उस आग में हाथ ना सेके, क्योंकि उनका जो सपना है मुख्यमंत्री बनने का, मुझे अफसोस हो रहा है कि वो पूरा तो नहीं होगा, क्योंकि गठबंधन थोड़ा सा दरार तो हुआ है लेकिन गठबंधन कभी टूटेगा नहीं, हम लोगों में यूनिटी है। तो दानिश रिजवान का जो ये कहना था वो अब फेल हो रहा है, क्योंकि सही मायने में जो गठबंधन है वो टूटते हुए नजर आ रही है। आपको बता दें कि जो मुख्यमंत्री Nitish कुमार, Bihar के जो पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम Manjhi हमेशा अपने बयान, उल्टे सीधे बयानों के कारण ही जाने जाते हैं। इससे पहले भी बहुत दिन पहले उन्होंने अपने एक बयानों में कहा था कि जो गरीब लोग हैं यदि शाम को थोड़ा सा दारू शराब पी लेते हैं तो क्या हो जाएगा। उनका ये बयान पूरे Bihar के राजनीतिक में उथल-पुथल मचा के रख दिया था। उसके बाद कुछ दिन पहले, दो दिन पहले ही गया के इमामगंज विधानसभा क्षेत्र में मंच पे खड़े होकर उन्होंने सीधे तौर पे Nitish कुमार को कहा था कि यदि एक हजार करोड़ रुपया इस क्षेत्र के लोगों को नहीं दिया गया तो मैं चमक जाऊंगा, गठबंधन से दूर हो जाऊंगा। तो आपने देखा था कि सीधे तौर पे नीति, जो Manjhi हैं वो Nitish कुमार को अल्टीमेटम दे रहे हैं कि एक हजार करोड़ रुपया क्षेत्र में देना ही होगा। हालांकि उसके बाद जो उनके सुपुत्र हैं संतोष कुमार सुमन, उन्होंने कहा था कि जो Manjhi है अपनी जिंदगी के लास्ट पड़ाव पे हैं, वो क्षेत्र के लोगों के लिए कुछ करना चाहते हैं, तो उनका उस उनके बयानों का जो विपक्षी दल है वो गलत ना समझे, क्योंकि Manjhi अपने क्षेत्र के लोगों के लिए ऐसा कह रहे हैं। लेकिन अब जो Manjhi का दूसरा बयान आ रहा है वो भी Nitish कुमार के खिलाफ ही आ रहा है। आपको बता दें कि Manjhi ने अपने बयानों में फिर से Nitish कुमार पे वार किया है, वो भी उस चीज पे वार किया है जिसके कारण Nitish कुमार आए दिन चाहे विपक्षी हो चाहे जनता हो सबसे घिरते हुए नजर आ रहे हैं और कहीं ना कहीं Nitish कुमार शराबबंदी कानून को सफल बनाने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं। लेकिन ये बात हालांकि सच है कि Nitish कुमार अपनी तरफ से कोशिश पे कोशिश किए जा रहे हैं, क्योंकि मद्य निषेध विभाग के अधिकारी के के पाठक को उन्होंने ये जो भार है सौंपा है कि ज, कि शराबबंदी कानून को सफल बनाना है, पुलिस को सशक्त किया जा रहा है, जनता में प्रचार प्रसार किया जा रहा है कि शराब पीना गलत है। Nitish कुमार अपने कामों को कर रहे हैं, भले ही गाड़ी धीरे धीरे चल रही है लेकिन वो लगातार जुड़े हुए हैं। लेकिन अब जो Manjhi का बयान आया है, Manjhi ने स्पष्ट रूप से कहा है कि उन्नीस सौ इक्यानवे का जो कानून था जिसमें था कि शराब पी के रोड पे नौटंकी नहीं करना है, रोड पे हल्ला गुल्ला नहीं करना है, अच्छे से सभ्य लोगों की तरह पी के हम घर में रहे, वो कानून ठीक था। क्योंकि अभी जो शराबबंदी कानून है वो गलत है, क्योंकि इससे टूरिज्म, टूरिज्म के व्यापार में लॉस हुआ है। जितने भी लोग गया आते थे, गया घूमने के लिए आते थे, वो अब कोलकाता की तरफ अपना रुख कर रहे हैं। व्यापार में कमी आ रही है, रेस्टोरेंट में लोग नहीं जा रहे हैं। उनका कहना है कि टूरिज्म के लोगों को ये नुकसान हुआ है। तो अब Manjhi कह रहे हैं कि जो अपराधी हैं उनका अलग नेटवर्क बन रहा है। जब शराबबंदी कानून को बंद कर, शराब को बंद कर दिया तो जो अपराधी हैं वो अपना अलग नेटवर्क बना रहे हैं अपराध करने का। लेकिन एक उप मुख्यमंत्री को, एक राजनेता को ये बयान शर्मसार करता है, क्योंकि उनका कहना है कि जो गरीब लोग हैं रात को काम करके थक जाते हैं और दूध का सेवन नहीं कर पाते हैं तो शराब ही पी ले। अब भला ये बात सच कैसे हो सकती है, सही कैसे हो सकती है कि एक गरीब इंसान दूध नहीं पी सकता है लेकिन शराब पी ले? एक मुख्यमंत्री को, एक उप मुख्यमंत्री को ये बात शोभा नहीं देती है, क्योंकि एक गरीब जनता ही तो मर रहा है। शराब पीने के बाद गरीब ही मर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वो नकली दारू का सेवन करते हैं और वो मारे जाते हैं। लेकिन अब ये उप मुख्यमंत्री के बयान को Nitish कुमार किस तरह से ढकते हैं, क्योंकि Nitish कुमार को तो आप जानते ही हैं कि वो हर बयानों को, अपने हर गलत चीजों को छुपाना उन्हें बहुत बेखूबी आता है। अब Manjhi का जो ये बयान होता है इसको लेकर Nitish कुमार क्या जवाब देते हैं, क्योंकि जनता तो पूछेगी ही, क्योंकि जो हम पार्टी है एनडीए के गठबंधन में आती है और हम पार्टी के नेता Manjhi ने ही ये बयान दिया है कि Nitish कुमार को शराबबंदी कानून को लेकर समीक्षा बैठक करनी चाहिए। उन्नीस सौ इक्यानवे वाला कानून सही था, लेकिन अभी जो शराबबंदी है उससे लोगों को नुकसान हो रहा है। अब देखना ये होगा कि Nitish कुमार क्या करते हैं, क्या Manjhi के कहने पे वो शराबबंदी कानून को वापस ले लेते हैं या फिर वो Manjhi को इस सवाल का जवाब देते हैं। बहरहाल खबरों में बने रहने के लिए देखते रहे Bharat Live.
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली।
ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।